नमो बुद्धाय। सर्वप्रथम हमारे शास्ता तथागत भगवान बुद्ध जी के चरणों में सादर प्रणाम हो, जिन्होंने मुझे धर्म सिखाएं, शांति की मार्ग बताएं, उन हमारे परम पूजनीय गुरु जी के चरणों में सादर प्रणाम हो। अभी मैं आप लोगों को एक ऐसा कारण के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे आप अपना कर खुशी से जीवन बिता सकते हैं। बहुत लोग ये कारण अपना जीवन में उतारते नहीं हैं। खुशी से जीवन बिताने का बहुत कारण है, जैसे कि दान देकर खुशी से जीवन बिता सकते हैं आप, सील सुरक्षा करके खुशी से जीवन बिता सकते हैं। सील सुरक्षा करके खुशी से जीवन कैसे बिता सकते हैं? जैसे कि पंचशील जो कोई भी सुरक्षा करता है तो उन लोग का जीवन में बहुत कम दुख है। अगर पंचशील सुरक्षा नहीं करता है तो उन लोग, बहुत लोग जेल में जाता है उसी के कारण। चाहे तो वो प्राणी हत्या करता है या चोरी करता है या व्यभिचार करता है या झूठ बोलता है या नशा करता है। ये सब के कारण ही लोग जेल में जाते हैं, दुख भोगते हैं, अलग-अलग कठिनाइयों का सामना करते हैं। अगर सील सुर-, अगर सील सुरक्षा करेगा तो वो सब परेशानी नहीं है। इसका मतलब जीवन में खुशी आता है, आसान से जीवन बिता सकते हैं एवं बहुत पुण्य जमा होता है। एवं और कारण है खुशी से जीवन बिताने का, मेडिटेशन करके, ध्यान साधना करके खुशी से जीवन बिता सकते हैं आप लोग। तो मैं आप लोगों को उसमें से एक कारण के बारे में आज बताऊंगा, ध्यान से सुनिए। वो है दान के बारे में, क्योंकि लोग दान देकर कैसे खुशी से जीवन बिता सकता है वो आज आप लोगों को समझ सकता है। क्योंकि बहुत लोग दान देते हैं, लेकिन किसे दान देना चाहिए, किसे देने से बहुत बड़ा पुण्य मिलता है, ज़्यादा, अ, उस दान का फल बहुत बड़ा होता है किसे दान देने से, एवं कहाँ पर दान देना चाहिए, कैसे दान देना चाहिए, वो सब आप लोगों को अभी अच्छा से समझ सकता है इस प्रवचन से। एवं मैं आप लोगों को एक सत्य घटना भी बताऊंगा जो भगवान बुद्ध, भगवान बुद्ध जी के समय में हुआ था।
आप लोग जानते हैं कंजूस लोग बहुत लोग हैं आजकल, बहुत कंजूस लोग हैं। भगवान बुद्ध जी के समय में भी कंजूस लोग थे, लोभी लोग थे। कंजूस लोगों का जीवन कंजूस के कारण, लोभ के कारण उन लोग का जीवन दुखी से बीताता है। ना ही अपने को खुशी से सुखी से रहता है, ना ही दूसरों को दान देकर खुश करता है। कंजूस लोग। लोभी लोग का जीवन लोभ के कारण लोभ से ढका हुआ रहता है। उसी कारण उसे भी पता नहीं चलता है कि मेरा जीवन लोभ से ढका हुआ है, उसी के कारण मैं दुख भोग रहा हूँ, दुख से जीवन बिता रहा हूँ, उसे समझ में नहीं आता है। वही लोभ को, कंजूस को दूर करने के लिए मैं आप लोगों को एक सत्य घटना के बारे में बताऊंगा। आप लोग जानते हैं भगवान बुद्ध जी के समय में बहुत लोग भगवान का शरण में गया था। एक राजा था, वो राजा भगवान के पास आकर एक प्रश्न पूछता है। क्या है वो प्रश्न? भगवान, दान किसे देना चाहिए? तो भगवान बुद्ध जी बहुत सुंदर उत्तर देते हैं। जहाँ पर भगवान बुद्ध जी बताते हैं, राजन, जहाँ पर आपका मन प्रसन्न हो, जहाँ पर आपका मन खुशी हो, वहीं पर दान दीजिए, उसी को दान दीजिए। भगवान बुद्ध जी बताते हैं। देखिए, फिर दूसरा भी प्रश्न पूछता है वो राजा, भगवान, किसे दान देने से बहुत बड़ा पुण्य फल मिलता है? किसे दान देने से उसका फल बहुत ज़्यादा मिलता है? तो भगवान बुद्ध जी बताते हैं, राजन, आपने दो प्रश्न पूछा है। पहला प्रश्न क्या था? किसे दान देना चाहिए। दूसरा प्रश्न, किसे दान देने से महाफल मिलता है। ये दो प्रश्न हैं। तो भगवान बुद्ध जी दूसरा प्रश्न का उत्तर देते हैं कि राजन, आर्य महासंघ को जो राग को नष्ट किए हैं, द्वेष को नष्ट किए हैं, मोह को नष्ट किए हैं, जो शांत है, जिसको क्रोध नहीं आता है, गुस्सा उत्पन्न नहीं होता है जिसका मन में, जो अपना इंद्रियों को दमन किया है, शांत किया है, वैसे आर्य महासंघ को दान देने से बहुत पुण्य मिलता है, महापुण्य मिलता है। देखिए वो दो प्रश्न का उत्तर, पहला का उत्तर कैसा था? जहां पर किसे दान देना चाहिए प्रश्न, जहां पर आप लोग भी वही कीजिए। आप लोग, आप लोग को जहां पर मन प्रसन्न हो, खुशी हो कि दान देना चाहिए, अच्छा है। जहां जिसके प्रति खुश उत्पन्न हो मन में, उसे दान देना चाहिए, वो पहला। जैसे कि आप लोग रास्ता में जा रहे हैं तो किसी गरीब को देख लिए, तो गरीब के प्रति हम लोग को मन में आता है बेचारा पैसा नहीं है, गरीब है, या खाना नहीं है, पानी नहीं है, इसे देना चाहिए कुछ। मन में दया आता है, करुणा आता है, दान देना चाहिए उसी समय। या कहीं और भी, कहीं भी आप लोग दान दे सकते हैं। ये प्रश्न बहुत सुंदर था। भगवान बुद्ध जी बताए हैं, दानंच युद्धंच समान मानो। ये दान जो है युद्ध के समान है। राजा लोग युद्ध करते आप लोग जानते हैं, तो युद्ध करना कितना मुश्किल है, उस वैसे ही दान देना मुश्किल है। युद्धंच दानंच युद्धंच समान मानो, दान युद्ध के समान है। कैसे हम लोग दान देते हैं? बहुत लोग दान देता है कैसे? हम लोग पास दो एप्पल है तो सेब, एक अच्छा एक खराब है, तो हम लोग कौन वाला दान देते हैं दूसरों को, अच्छा वाला या खराब वाला? अपने लिए अच्छा वाला रखते हैं, दूसरों को खराब वाला देते हैं। अगर कुछ हम लोगों को भोजन मिल गया तो खाना मिला सोचिए, या कुछ भी, आजकल बहुत लोग अलग-अलग प्रकार के खाना खाते हैं, तो उसमें से अगर किसी को देना होगा तो हम लोग थोड़ा सा देते हैं, या जो खराब है वो देते हैं, बाकी सब अपने पास रखते हैं। देखिए, इसलिए दान युद्ध के समान है। सही से दान देना युद्ध के समान है, क्योंकि दान देने का बहुत कारण है। दान, सत्पुरुष दान पांच होता है, पांच सत्पुरुष दान होता है, वो मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा। अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ, भगवान बुद्ध जी के समय में एक लोभी कंजूसी सेठ था, उसके पास धन संपत्ति बहुत ज़्यादा था। राजगीर में एक गांव में था, रहता था वो। उसका नाम था कोसिये, कोसिये सेठ जी। बहुत धन संपत्ति था, सोना था उसके पास, सोने का सिक्का, चांदी इत्यादि, बहुत धन संपत्ति था। लेकिन वो लोभ होने के कारण वो ना तो अपने इस्तेमाल करता था और ना ही दूसरों को देता था, ना ही अपना परिवार लोग को खिलाता पिलाता था सही से। देखिए, वैसा एक दो नहीं बहुत लोग था उस समय भी, आजकल भी बहुत लोग हैं जो अपने पास पैसा रखता है, सिर्फ नुका कर रखता है, जमा करता है, लेकिन दान नहीं देता, कंजूस है। वो सेठ जी भी, वो सेठ जी भी बहुत कंजूस था, इसलिए उसका नाम मच्छरी है। मच्छरी मतलब कंजूस, machchariya kosiya सेठ जी नाम धर दिया उसका। क्यों? बहुत लोभी था। तो क्या हुआ, वो खाना भी नहीं खाता था सही से, थोड़ा थोड़ा खाना खाता था, मतलब जैसे सेठ जी खाना खाना चाहिए वैसे नहीं खाता था वो, गरीब जैसा खाना खाता था थोड़ा थोड़ा। परिवार लोग को भी वैसा ही देता था, दासी दास लोग को भी वैसा ही देता था। और घर में भी रहते समय सुखी से नहीं रहता था, बहुत ही थोड़ा सा इधर उधर करके सामान, पैसा खर्च नहीं करता था, गरीब जैसा रहता था। महल है उसका, पहले से महल था, उसमें रहता था, लेकिन खुशी से नहीं रहता था। देखिए, लोभ के कारण ही खुशी से नहीं रह रहा है। तो क्या हुआ, वो लोभी सेठ जी रास्ता में जाते समय एक भिखारी व्यक्ति को देखा। ऐसा ही नहीं, वो भिखारी व्यक्ति बहुत भूखा था, वो खाना खा रहा था, पुआ, आप लोग जानते हैं पुआ, वो मीठा होता है। वो बहुत ही स्वादिष्ट करके वो भिखारी बहुत ही मज़ा से खा रहा था। मज़ा से खाते समय वो सेठ जी को मन में इच्छा उत्पन्न हुआ, अरे मैं, मुझे भी ऐसा रहता तो कितना अच्छा रहता, मैं भी ये खाऊंगा, मुझे भी चाहिए। लेकिन वो कंजूस था, वो सोचा अगर मैं बनाने जाऊंगा तो पूरा महल वाला लोग सब लोग को देना पड़ेगा, परिवार लोग को देना पड़ेगा, गांव वाला लोग को देना पड़ेगा। इसलिए वो राजा महल में जाता है, जाकर किसी को नहीं बोलता है। वो अपना इच्छा जो जागा था खाने का, पुआ खाने का इच्छा जागा था, तो राजा क्या किया, कुछ नहीं, अब किसी से बात नहीं करता है, अपना पत्नी से भी नहीं, अपनी पत्नी को भी अलग करके वो अकेले रहने लगा। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, कुछ दिन जाने के बाद वो पतला भी हो गया। क्यों? मन में दूसरा कुछ चल रहा है, दूसरा कुछ चल रहा है। तो पत्नी आकर पूछती है, स्वामी आपको क्या हुआ, आपको कुछ दिक्कत है, आपको कुछ परेशानी है तो बताइए। तो वो नहीं कुछ बोलता है, नहीं नहीं मुझे कुछ परेशानी नहीं है, मुझे अलग रहने दो। तो फिर भी बार बार पूछने लगी पत्नी कि परिवार से कोई दिक्कत हुआ है या कोई कुछ आपको किया है? तो कुछ नहीं वो बोलता है, नहीं नहीं कुछ दिक्कत नहीं। फिर पत्नी और बोलती है, या तो फिर आपको कुछ इच्छा उत्पन्न हुआ है, खाने का इच्छा उत्पन्न हुआ है। तो उस समय चुप हो जाता है वो सेठ जी। तो पत्नी बोलती, बताइए राजन, बताइए, सेठ जी को बोलता है, बताइए स्वामी क्या खाने का इच्छा की है, बताइए बताइए करके बहुत ज़बरदस्ती पूछा। पूछने के बाद वो कंजूस सेठ जी बताया, मुझे पुआ खाने का मन आया। वो गरीब को देखा था जो खाते समय, वही मन में। तो पत्नी हंसने लगी, क्या महाराज, क्या सेठ जी, आपके पास इतना धन संपत्ति है, इतना पैसा है, हम लोग पूरा गांव को पुआ बनाकर खिलाएंगे करके बोलने लगी पत्नी। वो सेठ जी बहुत गुस्सा आया, नहीं नहीं ऐसे कैसे हो सकता है, पूरा गांव को क्यों देंगे, तुम्हारे पास धन संपत्ति ज़्यादा हो गया है क्या, ज़रूरत नहीं गांव वाले लोग को। वो राज ये सेठ जी बोलने लगा। तो पत्नी बोलती है, ठीक है महाराज, ऐसा है तो माल हम लोग का जो ये महल में रहने वाले लोग, उन लोग को बना कर देंगे, सब लोग को खिलाएंगे। नहीं नहीं ऐसा भी नहीं कर सकते हम, उसमें भी पैसा जाएगा, बहुत बहुत खर्च होगा। तो पत्नी बोलती है, ऐसा है तो महाराज ठीक है, हम लोग अपना परिवार लोग को, जैसे पति पत्नी, बेटा बेटी लोग को, अपना परिवार लोग को सिर्फ बनाएंगे। तो फिर भी वो सेठ जी, नहीं नहीं उसमें भी पैसा खर्च होगा बहुत, ऐसा भी नहीं कर सकते हम करके। अंतिम में पत्नी बोलती है, ठीक है महाराज, ऐसा है तो आप और मेरे लिए, मतलब आपके लिए और मेरे मेरे लिए, हम दोनों के लिए पुआ बनाएंगे, हम लोग खाएंगे दोनों मिलकर, किसी को नहीं देंगे। फिर भी पति गुस्सा आता है पति को।
वो सेठ जी बोलता है, कंजूस सेठ जी, नहीं नहीं, तुमको क्यों चाहिए पुआ, तुम खाकर क्या करेगी, मुझे सिर्फ चाहिए। तो पत्नी बोलती है, ठीक है स्वामी, सिर्फ आपके लिए ही सही, बनाकर मैं दूंगा करके। फिर वो सेठ जी बहुत सोचने लगा कैसे करें करके। सोचते सोचते आइडिया आया उसे, आकर पत्नी को बोला, चलो ऊपर तुम। सबसे उसका जो ये महल था वो सात तल्ला का था, सात तल्ला का था महल। थोड़ा सा चावल लेकर, थोड़ा घी लेकर और पानी थोड़ा लेकर, वो सब सामान लेकर, थोड़ा थोड़ा लेकर सातवां तल्ला पर गया। सातवां तल्ला पर नीचे से दरवाज़ा बंद करते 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 सातवां तल्ला पर गया कि कोई ना आए ऊपर और किसी को भनक तक भनक तक ना लगे कि हम लोग पुआ बना रहे हैं करके। देखिए सेठ जी कितना कंजूस था। देखिए पैसा है लेकिन उसी के कारण कितना दुख भोग रहा है। फिर ऊपर तक गया, ऊपर जाकर जाने के बाद सब तैयार किया। भगवान बुद्ध जी उस समय श्रावस्ती में थे और ये राजगीर में था। तो भगवान बुद्ध जी श्रावस्ती में रहते समय सुबह सुबह भगवान बुद्ध जी महाकरुणा समापत्ति से देखें सभी लोगों को, आज किसे पुण्य है, किसे धर्म अवबोध करने का, धर्म को अपना जीवन में उतारने का किसे भाग्य है, वो अपना दिव्य चक्षु से देखें। देखने पर ये जो कंजूस सेठ जी है, कोसी है, कंजूस कोसी सेठ जी है, वो भगवान का दृष्टि में आया, नज़र में आया। तो भगवान बुद्ध जी उसे धर्म की रास्ता पर लाना चाहिए करके सोचे। फिर क्या हुआ, उस सेठ जी ऊपर तल्ला में, सातवां तल्ला पे भगवान बुद्ध जी सोचे आज समय है उसको सुधारने का। अरहंत महामोग्गलन भंते जी, आप लोग जानते होंगे अरहंत महामोग्गलन भंते जी, जो बुद्ध शासन का दूसरा भिक्षु में, मतलब अरहंत सारिपुत्र भंते जी पहला भिक्षु थे, मतलब महाश्रावक थे। दूसरा महाश्रावक थे अरहंत moggallan bhante जी, जो रिद्धि में अग्र थे। रिद्धि चमत्कार में भगवान बुद्ध जी के बाद अरहंत moggallan bhante जी आते हैं। तो moggallan bhante जी को भगवान बुद्ध जी बताएं, मोग्गलान जाओ, वो जो कोसी सेठ जी है उसको जाकर धर्म की रास्ता पर लाओ, उसको सुधारो जाकर, उसे समझाओ, बहुत कंजूस है वो, दान नहीं देता है। उसे जाकर समझा कर वो जो पुआ बना रहा है उसी उसी से आज मैं भी भोजन करूँगा। और यहाँ पर 500 भंती, वहाँ पर 500 भंती लोग थे, अरहंत भंती लोग, 500 भंती लोग भी वही भोजन करेंगे करके भगवान बुद्ध जी moggallan bhante जी बोले। moggallan bhante जी गए वहाँ महल में। महल moggallan bhante जी रिद्धि से, अपना चमत्कार से आकाश में जाकर जो सातवां तल्ला है खिड़की के पास जाकर बाहर बैठा हुआ था, आसमान में बैठा हुआ था। तो वो सेठ जी देखने के बाद पूरा आश्चर्य हुआ, पूरा पसीना छूटने लगा, पूरा डरने लगा। हयो, हम लोग इतना ऊपर आए सबसे बचने के लिए, क्या हुआ, अहो हम लोग को क्या हुआ करके, हम सिर्फ मेरे लिए बना रहे हैं करके। वो अरहंत moggallan bhante बोलते हैं, वो सेठ जी तुम क्या या क्यों आए हो यहाँ, तुम वैसे आसमान में नहीं, तुम खड़ा होकर आसमान में चल चलोगे, चक्रमण करोगे, फिर भी मैं नहीं दूंगा तुम्हें। तो अरहंत moggallan bhante आसमान में इधर उधर घूमने लगते हैं, चक्रमण करने लगते हैं। तो वो कंजूसी सेठ जी बोलता है, ऐसे नहीं, आसमान में घूमने से भी ज़्यादा तुम फिर से बैठ के आसमान में बैठ जाओगे, फिर भी मैं तुम्हें नहीं दूंगा। तो अरहंत moggallan bhante आसमान में फिर से बैठ जाते हैं पालथी मारकर। तो वो सेठ जी फिर भी बोलता है, ऐसा नहीं, तुम ऐसे ऐसे बोल के तुम भंते जी को बोल रहा है, अरहंत भंते जी को, ऐसा नहीं, तुम शरीर से पूरा धुआं निकालोगे, पूरा धुआं निकालोगे, फिर भी मैं तुम्हें नहीं दूंगा। तो अरहंत moggallan bhante अपना चमत्कार से शरीर से धुआं निकालने लगते हैं, जिससे ऊपर का तल्ला पूरा धुआं से भर जाता है। तो वो सेठ जी का मन मन में आता है, ऐसा नहीं, मन में आता है, बोलता नहीं है, ऐसा नहीं तुम आग भी निकालोगे तो मैं तुम्हें नहीं दूंगा। ऐसा मन में आता लेकिन बोलता नहीं, वो डर जाता है। क्यों? क्योंकि सोचता है अगर आग भी निकाल देगा तो हम लोग को बहुत हानि पहुंचेगा, इस महल को बहुत हानि पहुंच सकता है, इसलिए वो नहीं बोलता। अंत में सेठ जी थक जाता है। सेठ जी बोलते हैं, ठीक है तुम वहीं रुको, तुम्हें मैं देता हूँ करके। पत्नी को बोलता है वो सेठ जी, कंजूस, देखिए बोलता है उस तेल में तेल में थोड़ा सा छोटा सा पुआ बनाने के लिए, छोटा सा दम थोड़ा सा डालकर छोटा पुआ बनाकर देने के लिए बोला। तो पत्नी उसमें से थोड़ा लेकर तेल में डालता है छोटा सा, लेकिन वो छोटा सा डालने के बाद वो देखिए चमत्कार, वो पुआ बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है। तो पति को बहुत गुस्सा आता है सेठ जी को, तुमको समझ में नहीं आता, छोटा सा डालने के लिए बोले इतना बड़ा डाल दिया करके, हटो तुम मैं बनाता हूँ करके उसको हटा दिया। सेठ सेठ जी भी थोड़ा सा लेकर उसमें डालता है तेल में, तो कढ़ाई में डालने के बाद तेल तेल में वो भी उससे भी बड़ा बन जाता है पुआ। तो सेठ जी को फिर भी आश्चर्य, और डालता है, थोड़ा थोड़ा डालता है, लेकिन बहुत बड़ा बड़ा पुआ बन रहा है। तो सबको साइड में रखते गया एक बर्तन में। तो सेठ जी सोचा क्या करें, एक इसको देकर चला देते हैं, फिर हम लोग खा सकते हैं करके। वो एक पत्नी को बोलता है एक दे दो उसे, देकर चला दो उसे। तो एक लेने के बाद सब पुआ पूरा सट जाता है, एक दूसरा से चिपक जाता है पुआ। उन लोग दोनों पति पत्नी कवाड़ने के लिए बहुत मेहनत करते, दोनों दोनों तरफ से खींचते हैं, लेकिन वो पुआ जो चिपका हुआ है वो अलग नहीं होता है। तो सेठ जी बहुत दुखी होता है उस समय, बहुत क्या करें अब, ठीक है ये पूरा का पूरा इस श्रमण को दान दे देते हैं करके जाकर पूरा ही दान दे देता है। अरहंत moggallan bhante उसी समय देशना करते हैं, Dharma Deshana, दान के बारे में बताते हैं, कुशल के बारे में, पुण्य के बारे में बताते हैं। धर्म सुनने के बाद वो जो कंजूस सेठ जी था उसे समझ में आता है कि नहीं, दान देना चाहिए, दान देना बहुत अच्छी बात है, दान देने से हम लोग का जीवन में खुशी उत्पन्न होता है, दान देने से इस जन्म भी तथा अगला जन्म में भी खुशी से रह सकते हैं, दान देने से ही अमीर बनता है। बहुत चीज़ सीख लिया। फिर वो आ, बोलता है कि भोजन करने के लिए, तो moggallan bhante, अरहंत moggallan bhante बोलते नहीं, भगवान बुद्ध जी प्रमुख आर्य महासंघ 500 भंती लोग इंतजार कर रहे हैं आप लोग दोनों का हाथ से भोजन करने के लिए पुआ।
तो बोलता है, तो दोनों को ईर्धी से श्रावस्ती लेकर जाते हैं अनंत moggallan bhante. फिर वहाँ जाकर भगवान बुद्ध जी प्रमुख आर्य महासंघ 500 भिक्षु लोग को दान देता है, वही पुआ। लेकिन पुआ खत्म नहीं होता है, पुआ खत्म नहीं होता है। देखिए आश्चर्य, उन लोग श्रद्धा से दान देता है, पुआ खत्म नहीं होता है। उन लोग जाकर भगवान से पूछता है, भगवान बुद्ध जी से, भगवान ये पुआ खत्म नहीं हो रहा है, इसे कहाँ डालें, क्या करें, कैसे खत्म करें? सभी लोग को खिला दिया, वहाँ जितना आदमी लोग था सभी लोग को भी दे दिया, जितना था सब लोग खा लिया, भर पेट उन लोग भी खा लिया, लेकिन पुआ खत्म नहीं हो रहा। फिर भगवान बुद्ध जी बोलते हैं जाकर उस गड्ढा में डाल दो सब, इसके बाद खत्म हो जाएगा। वो गड्ढा में डाल देता है, खत्म हो जाता है। फिर आकर भगवान बुद्ध जी उन लोग को धर्म प्रवचन देते हैं, उन लोग सोतापन्न हो जाता है, धर्म को अपना जीवन में उतार लेता है। ऐसा धर्म सीखने के बाद उन लोग वापस वहाँ जाकर महल में अपना ये उन लोग जाकर वापस बहुत दान देता है, हमेशा दान देने लगा उन लोग। जो पहले कंजूस सेठ जी था, अभी उसका उल्टा हो गया, अभी बहुत दान देता है, बहुत पुण्य करता है। देखिए धर्म से उसका जीवन बदल गया। सोचिए, एक सेठ जी को भगवान बुद्ध जी, भगवान बुद्ध जी का धर्म मिलने के बाद देखिए अभी खुशी से जीवन बिता रहा है वो, दान देते देते। भगवान बुद्ध जी बताते हैं, <clears throat> माँ भिक्षवे पुण्यानंग भावित भाइत। भिक्षु लोग को बोलते हैं पुण्य से भय डरो मत, डरो मत। क्यों? पुण्य से डरना नहीं चाहिए। भगवान बुद्ध जी बताए हैं माँ भिक्षवे पुण्यानंग भाइत। क्यों? क्योंकि भगवान बुद्ध जी बताते हैं सुखस्येतम भिक्षवे अधिवचनं यदिदं पुण्यम। सुख पुण्य का दूसरा नाम है सुख। देखिए जो कोई पुण्य करता है इसका मतलब उसका, उसका जीवन में सुख जमा होता है। आप लोग भी पुण्य कीजिए, दान दीजिए। पुण्य से, दान से, सील से, भावना से, मेडिटेशन से डरिए नहीं, वो अच्छा कार्य है। बल्कि पाप करने से, दुष्शील होने से, दूसरा लोग को मारने पीटने से, मम्मी पापा को कष्ट देने से, मम्मी पापा को मारने पीटने से, आप लोग डरिए, पाप करने से डरिए, पुण्य करने से मत डरिए। भगवान बुद्ध जी साफ साफ बताए हैं दान देने के लिए। दान से ही जीवन में खुशी उत्पन्न होता है, सुखी से जीवन बिता सकते हैं। आप लोग खाना खाते समय अगर कोई भिखारी मिल गया तो, कोई भिखारी आ गया तो उन लोग को दान देना चाहिए खाना। आप लोग खाना खाते हैं तो वो सिर्फ इस जीवन के लिए होता है। हम लोग कपड़ा पहनते हैं इस जीवन के लिए, हम लोग घर द्वार में रहते हैं, गाड़ी इस्तेमाल करते हैं सिर्फ इस जीवन के लिए। मृत्यु के बाद कुछ नहीं साथ में जाता है, कुछ भी नहीं। आप लोग कुछ भी आपके पास है तो, जैसे मैं आप लोगों को बता, बताया हूँ, दो सेब है तो, एप्पल है तो दो, अच्छा वाला दान दीजिए आप लोग, क्योंकि जो अच्छा वाला है वो दान देने से वो आपके अंदर रहता है, उसका पुण्य देखिए। लेकिन खाने से वो एक दिन में, एक दिन नहीं, उसी क्षण एक मिनट में उसका स्वाद सिर्फ ख़त्म होने के बाद उसका सब चीज़ ख़त्म हो जाता है, सिर्फ याद बच जाता है बस। और एक दिन में जान, एक दिन के बाद बाहर निकल जाता है। लेकिन दान देने से वो इस जन्म के लिए भी एवं अगला जन्म के लिए भी वो बहुत सुखद होता है, अच्छा होता है। इसलिए आप लोग दान दीजिए। अगर कुछ कपड़ा है तो आपके पास, बहुत बहुत लोग के पास आजकल कपड़ा रहता है, टी शर्ट, पैंट, ये शर्ट, ये सब रहने के बाद उन लोग दान नहीं देता है कभी। कभी आप लोग गरीब गरीब के पास जाकर दान देकर देखिए, या तो आपको जहाँ पर मन खुशी खुश होता है वहाँ पर दान दीजिए। अगर आपको महापुण्य चाहिए तो, बहुत बड़ा उसका फल चाहिए तो पुण्य दान का, आप आर्य महासंघ को दान दीजिए। कोई कोई लोग चीवर दान देता है आर्य महासंघ को, बहुत बड़ा पुण्य है। चीवर दान देना यानी कि बहुत बड़ा पुण्य है। नॉर्मल गरीब लोग को कपड़ा देने से ज़्यादा भिक्षु संघ को चीवर दान देना बहुत बड़ा पुण्य है। दोनों को समान नहीं कर सकते हैं, दोनों को बराबर नहीं कर सकते हैं। देखिए क्यों आर्य महासंघ को, भिक्षु संघ को दान देने से इतना पुण्य मिलता है, क्यों? क्योंकि भिक्षु संघ लोग राग नहीं उसका मन में, द्वेष नहीं है, क्रोध गुस्सा नहीं करता है, मोह माया नहीं है उसके अंदर। वो जो गुण धर्म है, उसके पास गुण है, कुशल पूरा संपूर्ण कर दिया, ब्रह्मचारी को संपूर्ण कर दिया है उन लोग, उन उन लोगों का, आर्य महासंघ का गुण के कारण ही, गुण के कारण ही उन लोगों को दान देने से महापुण्य मिलता है, महाफल मिलता है। देखिए कितना आश्चर्य है धर्म। एवं हम लोगों को अभी आप लोगों को, मैं आप लोगों को पहले बताया हूँ, सत्पुरुष दान पांच होते हैं, पांच प्रकार का सत्पुरुष दान होते हैं। आप लोग ये भी जान लीजिए। सत्पुरुष दान, सत्पुरुष मतलब अच्छा लोगों का दान पांच प्रकार से होता है। असत्पुरुष दान भी पांच प्रकार का होता है। क्या है वो पांच? पहला है वो सत्पुरुष अच्छा से तैयार करके दान देता है। अच्छा से तैयार करके दान देना मतलब कुछ भी सामान है तो अच्छा से तैयार करके सुंदर से देता है दान, जैसे तैसे नहीं देता है, सुंदर से करके दान देता है। जो देखने से भी लेने लेने का, जो लेने वाला व्यक्ति है उसे मन में प्रीति उत्पन्न हो, तैयार करके दान देता है। पहला सत्पुरुष दान। दूसरा सत्पुरुष दान है वो व्यक्ति गौरव से दान देता है, इज्जत गौरव से दान देता है, डांट डांट कर मार पीट कर दान नहीं देता, इज्जत से गौरव से दान देता है, सत्पुरुष दान दूसरा। तीसरा सत्पुरुष दान है अपना हाथ, अपनी हाथों से दान देता है। देखिए जो कुछ भी दान देना है तो अपना हाथ से ही देना चाहिए। दो हाथ है हम लोग के पास, वही हाथ से दान देना चाहिए। बहुत लोग हैं बोलता है मुख से, उसे दे दो जाकर, उसे दे दो करके, वो सत्पुरुष दान नहीं है। बहुत अमीर अमीर लोग वैसा ही करता है, डांट डांट कर, गाली दे कर, मार कर, पीट कर दान देता है। हम भी देखें बहुत जगह लोग दान देता है, कभी कभी कंबल या तो कोई मैट्रेस या तकिया कुछ भी दान देता है। तो दान देते समय जो गरीब लोग आता है बहुत लोग लेने के लिए, तो वहाँ पे बहुत भीड़ हो जाता है, तो उन लोग को मारता है, पीटता है, ये वो करता है। वो सत्पुरुष दान नहीं है, सत्पुरुष दान नहीं है। तीसरा क्या है? तीसरा है अपनी हाथों से दान देना चाहिए। बहुत लोग पैसा सिर्फ दे देता है आदमी लोग को, नौकर लोग को, कि हाँ उन लोग को ये ये दान दे दो, गरीब लोग को ये ये बांट दो। वो सत्पुरुष दान नहीं, वो अपनी हाथों से ही देना चाहिए। चौथा सत्पुरुष दान क्या है? चौथा है वो फेंकने की तरह दान नहीं देता है।
बहुत अच्छा से दान देता है। कोई कोई फेंक कर दान देता है, वो फेंकने वाला सामान कुछ है तो वो दान देता है, इस्तेमाल करने वाला सामान दान नहीं देता है। जो हम लोगों को डस्टबिन में डालना है तो वो जाकर दे देता है किसी गरीब को। जो इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग, जो फेंकना नहीं फेंकना नहीं चाहते हैं हम लोग, मतलब जो अच्छा है, जो इस्तेमाल कर सकता है अगला आदमी, वैसा चीज़ दान देना चाहिए। सत्पुरुष दान है चौथा। पांचवा सत्पुरुष दान क्या होता है? उसका फल जो दान दे रहा है उसका फल अपने को मिलेगा, ऐसा विश्वास मन से दान देना चाहिए। जो हम लोग दान दे रहे हैं, कुछ भी दान दे रहे हैं तो खाना हो सकता है, पानी हो सकता है, कुछ भी जूस हो सकता है, कपड़ा हो सकता है, या रहने के लिए कुछ भी घर, झोपड़ी, कुछ भी दान दे सकते हैं हम लोग। कुछ भी जितना कुछ हम लोग के पास सामान है वो सब सब दान दे, कुछ भी मतलब जो मन में आए हम लोग के पास दान देने का, हम लोग दान दे सकते हैं। हम नहीं बता रहे हैं आप लोगों की जितना आपके पास धन है पूरा दान देने के लिए, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। अपने को भी, अपने पास भी रख कर, अपने पास भी जो धन संपत्ति है उसको रख कर अपने को भी सुखी करना चाहिए, खुशी से जीवन बिताना चाहिए, क्योंकि आप लोग गृहस्थ हैं, पंचकाम के साथ जीवन बिताते हैं, तो आप लोगों को खान पान रहन सहन चाहिए। आप लोग अपने को रख कर, अपने पास रख कर दूसरों को भी दान दीजिए, दूसरों को थोड़ा ही क्यों नहीं दान दीजिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आपके पास जितना कुछ है उससे थोड़ा भी दान दीजिए। ऐसा एक भी दिन बीतने मत दीजिए जिस दिन आप दान नहीं दिए हैं। हर दिन दान दीजिए, हर दिन पुण्य कीजिए, आपका जीवन बदल जाएगा, आपका जीवन में खुशी आ जाएगा। कंजूस नाम का जो शत्रु है अंदर, कंजूस नाम का जो हम लोग के अंदर जो दुश्मन है वो मिट जाएगा, खत्म हो जाएगा। कोई भी कुछ मांगने से हम लोगों को उससे थोड़ा भी देना चाहिए। हम लोग अगर हम लोग कभी-कभी हम लोग जाते हैं तो बहुत लोग आजकल पिज़्ज़ा खाने के लिए या कुछ भी खाने के लिए पसंद है वो सब फास्ट फूड, तो वो सब लेने के बाद हम लोग कोई गरीब या कोई माँगता है उन लोग, तो उसमें से थोड़ा भी देना चाहिए। भगवान बुद्ध जी एक गाथा में बताते हैं, जो कुछ भी अपने पास है तो कोई मांगने से, मांगने पर हम लोग को थोड़ा देना चाहिए।
इसीलिए इसलिए मैं आप लोगों को बताया हूँ, ऐसा एक भी दिन बीतने मत दीजिए जिस दिन आप लोग दान नहीं दिए हैं। ऐसा एक भी दिन नहीं। इससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस जन्म नहीं, आप मृत्यु के बाद वो जो दान का पुण्य है आपके पास, वो साथ में लेकर जाइएगा मृत्यु के बाद। क्योंकि मृत्यु होने मृत्यु होने के बाद हम लोग जो मनुष्य लोक में जो इस्तेमाल किए हैं, कपड़ा लत्ता, खान पान, रहन सहन, गाड़ी, धन संपत्ति, पैसा, जमीन जायदाद, सब चीज़ छोड़ कर जाते हैं यहाँ। कुछ भी लेकर नहीं जाते हैं, खाली हाथ से जाते हैं हम लोग, खाली हाथ से। इसलिए दान दीजिए। दान देने से क्या होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ। दान देने से वो अंदर चला जाता है, अंदर चला जाता है, उसका पुण्य उसके पास रहता है। मरने के बाद वही उसके साथ जाता है। चाहे तो आप अच्छा कीजिए या बुरा कीजिए, पुण्य कीजिए या पाप कीजिए, कुशल कीजिए या अकुशल कीजिए, वो सब सही गलत सब जो इस जन्म में करते हैं वही सब उसका कर्म हम लोग के साथ जाता है मरने के बाद। उसी के अनुसार हम लोगों को फल देता है। अगर अच्छा कर्म किए तो हम लोग स्वर्ग में जन्म लेते हैं, अगर बुरा कर्म किए तो हम लोग कहाँ जन्म लेते हैं? दुर्गति में, जिससे दुख सहन करना पड़ता है। देखिए, तो सिर्फ दान ही नहीं, दान भी देना चाहिए, सील भी सुरक्षा करना चाहिए, मेडिटेशन भावना भी करना चाहिए, बहुत चीज़ें आप लोगों को करने के लिए। भगवान बुद्ध जी के पास मैं आप लोगों को बताता हूँ, एक सिंह सेनापति, सिंह नाम का सेनापति था, जो भगवान बुद्ध जी के पास आकर पूछता है, भगवान बुद्ध जी जो दान देता है उसका फल इसी जन्म में हम लोग देख सकते हैं क्या? दान देने का फल इसी जन्म में देख सकते हैं क्या? भगवान बुद्ध जी बोलते हैं देख सकते हैं हम लोग। क्या क्या है वो? भगवान बुद्ध चार कारण बताते हैं जो इसी जन्म में, इसी जन्म में उसका फल मिलता है, दान का फल मिलता है। एवं एक कारण अंतिम बताते हैं जो मरने के बाद उसे मिलता है। भगवान बुद्ध जी पहला कारण बताते हैं, जो दान देता है, जो दान देता है, बहुत बहुत दान देता है, उन लोगों का बहुत लोग, जो कोई भी व्यक्ति दान देता है उसका बहुत लोग, बहुत जन लोग, बहुत लोग उसके साथ प्रिय मनाप हो जाता है।
देखिए, उससे कोई गुस्सा नहीं करता है, उसे लड़ाई करने नहीं आता, वो दान देने वालों का पहला विपाक है, इसी जन्म का फल, इसी जन्म का फल। दूसरा क्या है? शांत सत्पुरुष लोग, शांत सत्पुरुष लोगों के साथ संगत होता है। शांत सत्पुरुष कौन है? जैसे कि हम लोग ले सकते हैं आर्य महासंघ, भंते जी लोग, जो शीलवान भंती लोग हैं उन लोगों का, अच्छे लोगों का, जो धर्म की रास्ता पर चलता है उन लोगों का उसे संगत मिलता है। उसके साथ जो दान देता है उसके साथ दोस्ती बन जाता है, जिससे जिससे उसका जीवन सही अच्छाई की तरफ जाता है। देखिए, ये दूसरा कारण था, इसी जन्म में फल मिलता है दान का। तीसरा कारण है, भगवान बुद्ध जी बताए हैं, दान देने का तीसरा इसी जन्म में फल मिलता है, उसका कीर्ति प्रशंसा बढ़ जाता है। जो कोई दान देता है तो उसका नाम बढ़ जाता है, सभी लोग लेता है। चौथा कारण क्या है? वो दान, जो दान देता है, बहुत दान देता है, वो व्यक्ति सभी लोगों के सामने कोई भी हो, चाहे तो वो बड़ा आदमी हो, चाहे तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य हो, या कोई राजा हो, या अभी के डेट में, अभी के युग में देखेंगे तो कोई भी पीएम हो या कोई मंत्री हो, कोई भी बड़ा बड़ा लोग हो, सभी के सामने निडर होके बिना डर के जाता है। अंदर कुछ भी डर नहीं है जो दान देता है। ये चार कारण इसी जन्म में फल मिलता है। पांचवा कारण भगवान बुद्ध जी बताते हैं क्या? मरने के बाद जो विपाक देता है, फल देता है, मरने के बाद वो व्यक्ति स्वर्ग में, दिव्यलोक में जन्म लेता है, जिससे वो खुशी से जीवन बिताता है। दिव्यलोक में दुख नहीं है, खुश ही सुख ही सुख है। देखिए, तो सिंह सेनापति बोलते हैं भगवान बुद्ध जी को कि भगवान, ये जो पांच कारण आप बताए हैं, उसमें से चार कारण जो है वो मैं इसी जन्म में देखता हूँ। मैं इसी जन्म में वो चार कारण मुझे मेरे पास, मतलब मैं देखता हूँ जो दान देता है उन लोगों के पास चार कारण होता है, वो सिंह सेनापति बोलते हैं। लेकिन जो ये पांचवा कारण है, जो मरने के बाद दिव्य लोक जाता है, वो तो ये नहीं देखता है। वो बोला, लेकिन भगवान, मैं श्रद्धा से भगवान बुद्ध जी के प्रति विश्वास से वो पांचवा कारण मैं विश्वास करता हूँ।
देखिए, ये पांचों कारण है दान देने का। इसलिए आप लोग दान दीजिए, एक भी दिन बीतने नहीं दीजिए जिस दिन दान नहीं दिए। छोटा सा चीज़ भी, चाहे तो भाई को, चाहे तो बहन को, माँ पिताजी को, घर में परिवार लोग को भी दान दे सकते हैं। ऐसा कोई नहीं है ऐसा कि, कि इसको दान नहीं देना चाहिए, इसे दान देना चाहिए, ऐसा नहीं है। सभी लोग को दान दे सकते, किसी को भी। इसलिए ऐसा एक भी दिन बीतने मत दीजिए जिस दिन दान नहीं दिए आप, जिससे आप खुश हो सकते हैं, आपका जीवन भी खुशी से जीवन बिता सकते हैं। सिर्फ दान नहीं, सील भी सुरक्षा कीजिए, पंचशील। इसके बाद मेडिटेशन भावना भी कीजिए, आपको बताया हूँ तीन करने के लिए, जिससे आपका जीवन बहुत ही बहुत शांत एवं सुंदर हो जाएगा। इसलिए मैं आप लोगों को आशीर्वाद करता हूँ कि आप लोगों को भी दान देकर, सील सुरक्षा करके, ध्यान साधना मेडिटेशन करके आप लोगों को भी खुशी से जीवन बिताने का भाग्य मिल जाए। नमो बुद्धाय।